Hello students, good morning. आज इंग्लिश की क्लास में हम PRESENT TENSE पढ़ रहे हैं। PRESENT TENSE में भी PRESENT INDEFINITE या जिसे कभी-कभी SIMPLEPRESENTTENSE भी कहते हैं। PRESENT INDEFINITE TENSE की पहचान हमने पहले वीडियो में भी देखी थी बच्चों, जैसे कि ता है, ते है, ती है वाक्य के अंत में आता है, या फिर उसे हम इंग्लिश में समझे तो वो हैबिट बताता है, रिपीटेड एक्शन बताता है, जनरल ट्रूथ बताता है, इंस्ट्रक्शन या डायरेक्शन बताता है, या फिर फिक्स्ड अरेंजमेंट बताता है। जैसे बच्चों habit, she drinks milk, she always eats fish. Repeated action, I take bus in the morning to reach school. General truth, the earth moves around the sun. Instruction, open the door and enter. Fixed arrangement, our summer vacation starts on 3rd May, like this. या तो हिंदी में समझ लीजिए या इंग्लिश में समझ लीजिए। हम इसमें हमने affirmativesentences की देखने की शुरुआत बच्चों कर ली थी। फार्मूला आपके सामने तब भी था, अब भी है। सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, आवश्यकता अनुसार एस, ई एस या आई ई एस प्लस ऑब्जेक्ट। ये affirmative sentence हम देख लिए थे। उसका एक रूल भी था बच्चों कि whenever the subject is third person and singular number, whenever the subject is third person and singular number and the verb ends at double S, S H, C H, X R O, double S, S H, C H, X R O, in the end of the verb हमने यूज़ किया था ई एस। जैसे कि एक वाक्य उस समय देखा था, आज भी देख लीजिए। राज जाता है, राज जाता है, वाक्य के अंत में ता है, ते है, ती है, आया है बच्चों। दैट मीन्स ये PRESENT INDEFINITE SENTENCE हम पढ़ रहे हैं। राम जाता है, एक्शन जाने की हो रही है बच्चों, जाने की एक्शन हो रही है। जाता है कौन? दैट इज राज, राज जाता है, वही हमारा सब्जेक्ट हुआ। राज ये सब्जेक्ट मांग रहे हैं तो राज। अब फार्मूला बोलता है कि वर्ब लिखिए, तो वर्ब हमारे पास है बच्चों जाने की, एक्शन जाने की हो रही है शायद आपके ख्याल में, मेरे ख्याल में भी जाने की एक्शन हो रही है। तो राज गो, ये लो बच्चों चला गया। परंतु बच्चों अब हमारे पास जो हमारा सब्जेक्ट है, देखिए राज, मैं भी नहीं हूँ, मैं I we, I we us me my mine our first person होते हैं, यू यूअर सेकंड पर्सन होता है और बाकी सब थर्ड पर्सन होते हैं। तो he she it Ram table chair mango etcetera ये थर्ड पर्सन है। तो he she it Ram table chair mango तो राज भी हो सकता है ना उसकी जगह पे। तो राज थर्ड पर्सन है, क्या वो सिंगुलर नंबर है? थर्ड पर्सन तो है ही है। राज हमारा थर्ड पर्सन है, थर्ड पर्सन है प्लस सिंगुलर नंबर सिंगुलर नंबर भी है और हमारी वर्ब ओ पर एंड हो रही है। इस दशा में, इस कंडीशन में हमने यहाँ पर ई एस यूज़ किया था। अब राम चला गया, हमारा राम जाता है, हो गया। अब हमारा रूल क्या कहता है, whenever the subject is third person and singular number, singular number, whenever the subject is third person and singular number and the verb ends at, and the verb ends at double S S S C H X R O, उस कंडीशन में हम वर्ब के एंड में ई एस लगाते हैं। यहाँ तक कि हमने पढ़ा था बच्चों। अब हमारे पास ऐसा भी हो सकता है कि कई बारी भी वर्ब ओ पर तो ख़त्म हो रही है परंतु हमारा सब्जेक्ट दूसरा हो जाता हो, जैसे कि हम जाते हैं, हम जाते हैं। अब हम जाते हैं, एक्शन यहाँ पर भी जाने की ही हो रही है, तो ये आपकी वर्ब है। जाते हैं तो कौन, हम। तो जब वर्ब से पूछे गए क्वेश्चन का जो आंसर आता है, जाता है कौन, खाता है कौन, तो वो हमारा सब्जेक्ट होता है बच्चों। तो सब्जेक्ट हमारा यहाँ पर हम है और हमारा फार्मूला जो मांग रहा है वो हमें मिल रहा है। फार्मूला बोल रहा है कि सब्जेक्ट लिखिए, तो सब्जेक्ट आपका हम है, तो ये हो गया वी। और I we us me my my, I we us me my mine our, ये फर्स्ट पर्सन होते हैं, ध्यान रखेंगे आप। कौन सा हो गया ये, फर्स्ट पर्सन हो गया। और साथ ही साथ ये सिंगुलर नंबर नहीं है, शायद ये प्लूरल नंबर दिख रहा होगा आपको, प्लूरल नंबर, वी हम प्लूरल नंबर है। और वर्ब क्या है यहाँ पर, सब्जेक्ट बोल रहा है वर्ब लिखे, तो वर्ब आपके पास जाते हैं तो we go. अब आपका सेंटेंस हो गया we go, हम जाते, ये चले गए हम। हमने यहाँ पर ई एस क्यों नहीं लगाया, क्योंकि हमारा सब्जेक्ट ना ही थर्ड पर्सन है ना ही सिंगुलर नंबर है, सब्जेक्ट हमारा फर्स्ट पर्सन है, प्लूरल नंबर है। इस दशा में हम वर्ब के एंड में कुछ भी नहीं लगाते, बेशक वो double S S S C H X या ओ पर ख़त्म होती हो, ऐसा हम करते हैं बच्चों। अब मान लीजिए बच्चों कि हमारी वर्ब सी एच पर ख़त्म हो रही है, ओ पर ख़त्म हो रही है, ये शायद हमने एग्जाम्पल्स देख लिए थे, इसलिए हमें थोड़ा सा और आगे बढ़ना है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, तो आगे बढ़कर हम ये देख लेते हैं, अभी हमारे पास स्पेस है यहाँ, वह इंग्लिश पढ़ता है, वह इंग्लिश पढ़ता है। अब हमारे पास इस सेंटेंस में वर्ब शायद पढ़, पढ़ने की हो रही है, एक्शन पढ़ने की हो रही है बच्चों, तो यहाँ पर ये वर्ब है और पढ़ता है कौन, तो हो जाएगा वह, वह इंग्लिश पढ़ता है, वह इंग्लिश पढ़ता है, ये हमारा सब्जेक्ट है। बेशक मैंने इसे यहाँ हिंदी में भी लिख देना था, वह इंग्लिश पढ़ता है। वर्ब पढ़ने की हो रही है, क्रिया पढ़ता है कौन, वह, ये हमारा सब्जेक्ट हो गया। पढ़ता है क्या, English. वह आम खाता है, खाता है क्या? तो जब क्या करेंगे और आंसर आएगा तो ऑब्जेक्ट होगा। पढ़ता है क्या? इंग्लिश, वो हमारा इंग्लिश हमारा ऑब्जेक्ट हो जाएगा। इंग्लिश हमारा ऑब्जेक्ट है। जिस वाक्य के अंत में ता है, ते है, ती है आता है, वह PRESENT INDEFINITE या SIMPLE PRESENT TENSE का होता है। अब देख लीजिए बच्चों, हमारा फार्मूला जो मांगेगा वो हम यहाँ से लेते हुए चलेंगे। सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट हमारे पास कौन है बच्चों? यहाँ पर ही है, ही। अब ये सब फार्मूला बोला वर्ब लिखिए, तो वर्ब हमारी पढ़ने की वर्ब होती है read, R E A D, read. और ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट आपके पास इंग्लिश है, रीड करता है तो क्या, पढ़ता है तो क्या, इंग्लिश, तो रीड इंग्लिश। अब बच्चों बात आती है जब subject third person singular number हो, है इत्तेफाक से। अब थोड़ा शॉर्टकट लिखते हैं। हमारा जो सब्जेक्ट जो है थर्ड पर्सन भी है और सिंगुलर नंबर भी है, सिंगुलर नंबर भी है। चलिए भाई ये वाली कंडीशन तो मिल गई। And the verb ends at, और verb double S S S C H X या ओ पर ख़त्म होती है, तब हम ई एस लगाते हैं। जब double S S H C H X या ओ पर ख़त्म हो रही होती है उस समय हम ई एस लगाते हैं। तो क्या हमारी वर्ब इन पर ख़त्म हो रही है, double S S S C H X या ओ पर नहीं हो रही है। जब नहीं हो रही है तो हम कुछ भी नहीं लगाते वर्ब में, वो जो कि, तो अब हम sorry double S S S C H X या ओ पर ख़त्म नहीं होती है तब हम एस लगाते हैं। तो ही रीड्स इंग्लिश। क्लियर है? एक बार और बोल दूं, whenever the subject is third person and singular number and the verb does not end at double S S S C H X या O, उस दशा में हम यहाँ पर एस लगाते हैं। ठीक है बच्चों, तो आपने ई एस भी लगा दिया और एस भी लगा दिया। अब मानकर चलते हैं बच्चों, आपके पास सेंटेंस ऐसा होता, वह सॉरी वह पतंग उड़ाती है, वह पतंग उड़ाती है। ता है ते है ती है वाक्य के अंत में आ रहा है बच्चों, यानी कि PRESENT INDEFINITE या सिंपल प्रेजेंट का सेंटेंस है। एक्शन यहाँ पर शायद उड़ाने की हो रही है और ये है हमारी वर्ब, ये हमारी वर्ब हुई फ्लाई। ठीक है, अब ये उड़ाने की वर्ब हुई, उड़ाती है कौन, तो सेंटेंस में आपका सब्जेक्ट दे रखा है वह, ये हमारा सब्जेक्ट हो गया। अब उड़ाती है तो क्या, that is पतंग, और वो जो आंसर आया वो हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। उड़ाती है कौन, वह, ये हमारा सब्जेक्ट होगा। उड़ाती है क्या, आंसर जो आएगा पतंग, वो हमारा ऑब्जेक्ट हो जाएगा। अब हमारे पास फार्मूला जो बोल रहा ये सिंपल प्रेजेंट का है, PRESENT INDEFINITE का सेंटेंस है, क्योंकि वाक्य के अंत में ता है, ते है, ता है, ते है, ता है, ती है, आया है, यानी कि PRESENT INDEFINITE का है, और इसमें हमें यही वाला फार्मूला लगाना है।
तो फार्मूला बोलता है सब्जेक्ट लिखिए, तो सब्जेक्ट हमारा कौन है बच्चों यहाँ पर? She, she. अब यहाँ पे लिखा है वर्ब लिखे, फर्स्ट फॉर्म लिखे, तो इत्तेफाकन हमारी वर्ब उड़ाती है, उड़ाती यानी कि फ्लाई है, तो मान के चलते कि अपन ने फ्लाई लिखा है, ठीक है। अब उड़ाती है तो क्या, वही हमारा ऑब्जेक्ट होता है, और ये फार्मूला ऑब्जेक्ट मांग भी रहा है और आपने ऑब्जेक्ट ढूंढ कर भी रखा है, पतंग, ये हो गया काइट। ये सेंटेंस कंप्लीट होने जा रहा है। परंतु whenever the subject is third person and singular number है, शी जो है थर्ड पर्सन है, मैं भी नहीं है, तुम भी नहीं है, वो कोई और ही है, he she it Ram table chair mango, ये सब थर्ड पर्सन है, तो सब्जेक्ट थर्ड पर्सन है। क्या सिंगुलर नंबर है, एक वचन है? हाँ वो एक वचन है, सिंगुलर नंबर है, तो subject is third person and singular number plus the verb ends at double S S S C H X O R Y. अब देखिए double S S S C H X या ओ पर खत्म होती है तो हम ई एस लगाते हैं, double S S S C H X या ओ पर खत्म होती है तो हम ई एस लगाते हैं, तो यहाँ तो नहीं हो रही है। इस दशा में हम क्या करते हैं बच्चों, इस दशा में हम जब वर्ब फर्स्ट फॉर्म में है और वाई पर खत्म हो रही है, वाई पर खत्म होती है तो यहाँ पर मानकर चल लीजिए वाई पर खत्म होती है तो वाई को ही हटाकर हम आई ई एस लगाते हैं थोड़ी देर के लिए। शी फ्लाइज काइट, यहाँ पर ये सेंटेंस को ऐसा एडजस्ट करिए। यह भी इसमें एक रूल अभी और फिट करते हैं बच्चों, हम थोड़ा ये रब आउट कर लो फिर मानकर चलते हमारे पास सेंटेंस ऐसा होता बच्चों, she flies kite तो हो गया, और यदि ऐसा होता हम खेलते हैं, अब हम खेलते हैं, खेलते वर्ब है बच्चों, यानी कि ये प्ले वर्ब हो गई आपकी, ये वर्ब है और वर्ब को आप प्ले कहते होंगे, ठीक है, ये वर्ब हो गई हमारी प्ले। खेलते हैं कौन, that is हम, तो ये हमारा इसी से प्रश्न करने पर जो आंसर आया था वो हमारा सब्जेक्ट हो गया। अब जिस वाक्य के अंत में ता है, ते है, ती है आता है वो PRESENT INDEFINITE या SIMPLE PRESENT TENSE का होता है, या तो फिर ये हैबिट्स वगैरह देख लीजिए आप। तो हम खेलते हैं, वर्ब है और ये हमारा सब्जेक्ट है, ता है, ते है, ती है आ रहा है, PRESENT INDEFINITE का है। और फार्मूला बोल रहा है सब्जेक्ट लिखो, तो लीजिए बच्चों सब्जेक्ट लिख लेते हैं। सब्जेक्ट हमारा वी है। अब ये बोल रहा है वर्ब लिखे, तो वर्ब क्या है आपकी, प्ले है, तो ये प्ले लिख दिया। अब बोलता है ऑब्जेक्ट लिखे, तो खेलता है क्या या खेलती है क्या, कुछ भी नहीं, तो ऑब्जेक्ट आपके पास फिलहाल नहीं है। अब बात आ रही है Subject I we you they या प्लूरल नंबर हो तो हम और verb double S S S C H X पर भी ख़त्म नहीं हो रही है, अब बेशक वाई पे भी ख़त्म हो रही है, तब हम वर्ब के साथ कुछ नहीं करते हैं। जब सब्जेक्ट प्लूरल नंबर है और वर्ब बेशक वाई पे ख़त्म हो रही है तो हम देखिए यहाँ पर वाई को हटाकर यहाँ तो I S लगाए थे, यहाँ हमें कोई भी हटाने उटाने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि हमारा सब्जेक्ट यहाँ पर प्लूरल नंबर है। तो जब सब्जेक्ट हमारा, जब सब्जेक्ट हमारा प्लूरल नंबर रहेगा और वर्ब वाई पर भी ख़त्म हो रही होगी, वर्ब वाई पर ख़त्म हो रही होगी, तो हमें आई ई एस लगा देना था, पर नहीं लगाया हमने। क्यों नहीं लगाया? क्योंकि हमारा सब्जेक्ट प्लूरल नंबर है और वर्ब बेशक फर्स्ट फॉर्म में आ रही है और वाई पे ख़त्म हो रही है, तो भी हम उसमें एस, ई एस या I S नहीं लगाएंगे, वो जो का त्यों रहेगा। चलिए ऐसा ही एक एग्जाम्पल और देखते हैं बच्चों। मान कर चलते हैं वह वह पतंग उड़ाता है, वह पतंग उड़ाता है। अब यहाँ पे उड़ाने की वर्ब हो रही है बच्चों, ये वर्ब है। उड़ाता है तो क्या उड़ाता है कौन, सॉरी कौन, कौन बोलेंगे तो आपको कौन बोलने से बच्चों आपको सब्जेक्ट मिलेगा, कौन बोलने से सब्जेक्ट, यह है सब्जेक्ट। उड़ाता है क्या बोलने से आपको मिलेगा ऑब्जेक्ट, ये ऑब्जेक्ट मिल गया बच्चों। चलिए ता है ते है ती है आ गया, यानी कि अब हम यही फार्मूला लगाएंगे। affirmative sentence भी है ऊपर से, ये सकारात्मक वाक्य भी है, ये ना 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 कहीं नहीं है। तो अब सब्जेक्ट क्या हो गया, वह, ही। वर्ब बोलता है फर्स्ट फॉर्म लिखिए, तो वर्ब क्या है आपकी उड़ाने की, तो ही फ्लाई, ठीक है, उड़ाता है क्या, पतंग। और ये फार्मूला बोल रहा है ऑब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट आपके पास पहले ही ढूंढ कर रखा है आपने, तो ही फ्लाइज काइट, ये पतंग उड़ाता है, ये भी हो गया। मान कर चलिए बच्चों कि अब हमारे पास ऐसी वर्ब होती कि वह खेलता है, वह खेलता है। अब देखिए बच्चों, खेलने की वर्ब है यहाँ पर भी, ये वर्ब है। खेलता है कौन, वह, ये हमारा सब्जेक्ट हो गया बच्चों, सब्जेक्ट हो गया। चलिए, और ता है ते है ती है आ गए, यानी कि सिंपल प्रेजेंट या PRESENT INDEFINITE TENSE में है, PRESENT INDEFINITE TENSE में हम है। अब सब्जेक्ट हमारा ही है, फार्मूला जो बोलेगा वही करेंगे। फार्मूला बोल रहा सब्जेक्ट लिखे तो सब्जेक्ट हमारा ही है, ही that means वह, ही।
वर्ब की फर्स्ट फॉर्म खेलता, खेलता यानी कि प्ले, ही प्ले, और हमारा सेंटेंस कंप्लीट होने जा रहा है। क्योंकि खेलता है तो क्या, क्रिकेट नहीं है, कुछ नहीं है, तो ख़त्म हो जाएगा वाक्य। उसका जवाब नहीं आ रहा है खेलने का, क्या खेलता है, क्रिकेट खेलता है, वॉलीबॉल खेलता है, वगैरह वगैरह। अब देखिए subject third person singular number है, यहाँ पे भी subject third person singular number है, ठीक है, यहाँ पे भी subject third person singular number है। तो यहाँ तो हमने वो फ्लाई को हटाकर आई एस वाला काम कर लिया था, ये वाला फार्मूला, ये वाला आंसर अब आप मत देख लेना इसी के साथों साथ, क्योंकि इस, इसका आंसर यहाँ पर रब आउट हो गया है। Subject third person singular number है, सब्जेक्ट आपका थर्ड पर्सन, थर्ड पर्सन है और सिंगुलर नंबर भी है, और वर्ब वाई पर ख़त्म हो रही है। तो जब वर्ब वाई पर ख़त्म होती है तो हम आई ई एस लगाते थे। अब यहाँ पर वाई पर ख़त्म हो रही तो हम आई ई एस नहीं लगाएंगे, जस्ट एस लगाएंगे। ऐसा क्यों बच्चों? क्योंकि जब कभी वर्ब से पहले, वर्ब से पहले यानी वर्ब में वाई से पहले यदि कोई हमें वॉवेल मिल जाता, ए ई आई ओ यू, यदि ये मिल जाते हैं तो इनको, इनके चलते हमें अब वर्ब में सिर्फ एस लगाना है, वाई को हटाकर आई ई एस नहीं लगाना है। I hope बच्चों इतना आपको क्लियर हो रहा है। नहीं समझ में आने से बेशक आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर भेजिए कि ये समझ में नहीं आया, मैं उसे वहाँ सॉल्व कर दूंगा। और यदि पसंद आता है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिए। Thank you. आज के लिए इतना पर्याप्त है। Bye bye.